2024 की इस सरकार के मुख्य किरदार हैं चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार। क्या ये दोनों मिलकर खेला शुरू करने वाले हैं? एक ऐसी डिमांड रख दी है जो अगर पूरी नहीं की मोदी जी ने तो Modi सरकार या कहें कि एनडीए सरकार कभी भी गिर सकती है, तो कोई आश्चर्य मत कीजिएगा। राजनीति में कोई किसी का दोस्त नहीं होता, कोई किसी का दुश्मन नहीं होता, बस जरूरतें होती हैं। जरूरतें तब तक पूरी हो रही हैं तो दोस्त हैं, और अगर पूरी नहीं हो रही हैं तो फिर एक दूसरे के जानी दुश्मन है। आखिर क्या है डिमांड, और ऐसी भी क्या डिमांड है जो पूरी नहीं हुई तो कभी भी गिर जाएगी Modi सरकार और modi चंद दिनों के मेहमान रह जाएंगे प्रधानमंत्री पद पर। नमस्कार, मैं हूं girraj sharma और आप देख रहे हैं Saral Talk. दोस्तों, इस बार की राजनीति के जो मुख्य किरदार हैं वो modi जी के अलावा TDP के चंद्रबाबू नायडू और JDU के नीतीश कुमार हैं। modi जी से ज्यादा चर्चा अगर मीडिया में हो रही है तो वो नायडू और नीतीश कुमार की हो रही है। आखिर इसकी वजह क्या है? वजह साफ तौर पर है कि यही दो मुख्य किरदार ऐसे हैं, यही दो मुख्य पार्टियां ऐसी हैं जिनके बिना modi जी अधूरे हैं। सरकार नहीं बना पाएंगे, सरकार कभी भी गिर जाएगी और modi जी रह जाएंगे अकेले, यानी कि बीजेपी अकेली रह जाएगी। और ये अगर इंडिया अलायंस के साथ चले जाते हैं तो इंडिया की सरकार बन सकती है, इंडिया अलायंस की सरकार कभी भी बन सकती है। सोशल मीडिया पर इन दोनों ही पार्टियों के नेताओं को इनकी पुरानी यादें भी दिलाई जा रही हैं विपक्षियों के द्वारा कि आपके साथ किस तरह का व्यवहार हुआ था, जिससे इन्हें याद आ जाए कि हमारे साथ modi जी या बीजेपी ने क्या किया है। बहरहाल बात हो रही है कि आखिर ऐसी क्या डिमांड है इनकी। TDP की अगर हम बात करें तो चंद्रबाबू नायडू ने डिमांड रख दिया कि उन्हें लोकसभा स्पीकर का पद चाहिए ही चाहिए। अगर यह पद नहीं मिला तो नायडू साहब कभी भी नाराज हो सकते हैं, समर्थन वापस ले सकते हैं एनडीए से। और खबरों में बताया जा रहा है कि JDU की इस पद पर भी पैनी नजर है। हिंदुस्तान की इस खबर को देखिए आप। क्यों मंत्री से ज्यादा लोकसभा स्पीकर पर है खींचतान, किसी तरह का समझौता नहीं चाहती भाजपा। किंग मेकर TDP और JDU की भी इस पद पर नजरें हैं। बीजेपी इसको लेकर के किसी भी तरह का समझौता नहीं चाहती। अब आप सोच रहे हैं कि भाई आखिर ऐसा क्या है इस पद में, इतना भी क्यों अहम है कि बीजेपी देना ही नहीं चाहती। दे दे भाई TDP को, जब सरकार बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे हैं। तो आपको बता देते हैं कि ये क्यों नहीं देना चाहते हैं इस पद को। ये दोस्तों आपको बता दें कि लोकसभा स्पीकर का जो पद है वो एक संवैधानिक पद होता है। नेता दल बदल करता है तो उसका फैसला लोकसभा स्पीकर को ही लेना पड़ता है। TDP के नायडू और JDU के नीतीश कुमार इस बात को भलीभांति जानते हैं कि बीजेपी यानी कि प्रधानमंत्री Narendra modi नेताओं को तोड़ने में बड़े माहिर हैं।
कभी भी किसी का भी नेता तोड़ सकते हैं तो उसका फैसला जो लेना पड़ेगा वो लोकसभा स्पीकर को ही लेना पड़ेगा। ऐसे में अगर उनका लोकसभा स्पीकर होगा तो वो इस पर फैसला ले सकते हैं, बचा सकते हैं। अगर बीजेपी का होगा तो किसी का भी नेता आएगा जब जोड़ तोड़ करके तो उस पर उन्हीं का लोकसभा स्पीकर जो है फैसला लेगा। इससे पहले आप देख चुके हैं ओम बिरला किस तरीके से उन्होंने संवैधानिक पद की धज्जियां उड़ाई थी और एक साथ उन्होंने लोकसभा से कई नेताओं को बाहर का रास्ता दिखा दिया था, जिसकी काफी निंदा हुई थी। लेकिन ओम बिरला ने अपनी पद की गरिमा का ख्याल नहीं रखा। इतिहास देखा है, उसी को देख करके नायडू और नीतीश चाहते हैं कि यह पद उनके पास होना चाहिए, न कि बीजेपी के पास। आपको बता दें कि कल मोदी जी ने प्रधानमंत्री पद के तौर पर तीसरी बार शपथ ली और बहत्तर मंत्रियों ने भी बाकायदा शपथ ली। इसमें JDU के जो नीतीश कुमार हैं उनकी पार्टी से 12 सीटें आई हैं और इसमें उनको एक cabinet मंत्री और एक राज्य मंत्री का पद मिला है। JDU के राजीव रंजन सिंह उर्फ लल्लन सिंह को cabinet मंत्री तो रामनाथ ठाकुर को राज्य मंत्री के पद पर शपथ दिलाई गई है। TDP को 16 सीटों पर 12.5 प्रतिशत मंत्री पद दिए गए हैं। इसमें एक cabinet मंत्री और एक राज्य मंत्री का पद आया है। टीडीपी के राम मोहन नायडू ने cabinet मंत्री और डॉक्टर चंद्रशेखर पेमासानी को राज्य मंत्री के पद के रूप में शपथ दिलाई गई है। आपको बता दें कि जिस हिसाब से सीटें जीती हैं उस हिसाब से JDU और TDP के लिए जो दिया गया है पद, ये ऊंट के मुंह में जीरा है, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि एक एक सीटें जो जीत करके आए हैं उन्हें भी जो है मंत्री पद मिल गया है, तो ऐसे में इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। और ये चाहते हैं कि लोकसभा स्पीकर का पद और साथ ही साथ एनडीए संयोजक के रूप में भी ये अपनी अहम भूमिका निभाएं। अगर नहीं मिला तो ये आने वाला समय बताएगा कि TDP और JDU मोदी जी के साथ इस बार क्या करते हैं। खेल बड़ा रोचक होगा, क्योंकि अब खुल्लम खुल्ला खेल बीजेपी नहीं कर सकती है, क्योंकि उसे बैसाखियों के सहारे चलना है। दोस्तों, आप क्या सोचते हैं कि खेल कब तक देखने को मिल सकता है? क्या JDU और TDP के साथ मोदी जी भूमिका लंबी समय तक चला पाएंगे, लंबे समय तक मैच खेल पाएंगे, या फिर बीच में ही आउट होकर चले जाएंगे? आप जो भी सोचते हो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए और साथ ही साथ बताइए कि पद किसके पास रहना चाहिए, TDP, JDU या बीजेपी। इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ Saral Talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को आप जरूर फॉलो कीजिए। अंत में सभी से एक अपील है दोस्तों कि Saral Talk को ज्वाइन व थैंक्स बटन से भी आप लोग सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर कार्य कर सकें। नमस्कार।